गुड मॉर्निंग, नमस्कार दोस्तों। इस वीडियो में जितने प्रश्न देंगे पूरे पूरे डिटेल में और एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ में। दोस्तों अगर आपको इस वीडियो का पीडीएफ चाहिए तो हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप वहां से आसानी से डाउनलोड कर पाएंगे। दोस्तों हमें माफ़ कीजिएगा कि वीडियो उस टाइम पर नहीं आ पा रही है, लेकिन आज से हर रोज़ टाइम पर वीडियो अपलोड की जाएगी, इसके लिए आप निश्चिंत रहिएगा। ओके, और देखते हैं पहला प्रश्न। Which of the following tennis player from Australia won their first Grand Slam title by winning the US Open? यानी कि ऑस्ट्रेलिया के निम्न में से किस टेनिस खिलाड़ी ने यूएस ओपन जीतकर अपना पहला ग्रैंड स्लैम खिताब जीत लिया है? दोस्तों इनका नाम है ऑप्शन नंबर बी, यानी कि डोमिनियम थीम, और इन्होंने अपना पहला ग्रैंड स्लैम जीत लिया दोस्तों। अब देखिए पेपर में प्रश्न पूछा था कि ये खिलाड़ी कौन से देश से दोस्तों, तो देश कौन सा है इनका, तो देश है ऑस्ट्रेलिया, ये भी आप ध्यान दीजिएगा दोस्तों। अब देखिए जो यूएस ओपन था इसका एक सौ चालीसवां संस्करण था अब की बार, लेकिन कब से कब तक हुआ, तो इसका आयोजन कराया गया इकतीस अगस्त से लेकर के तेरह सितंबर 2020 तक इसका आयोजन कराया गया। कहाँ पर दोस्तों, तो US Billie Jean King National Tennis Centre में इसका आयोजन कराया गया, जो कहाँ पर है, जो है दोस्तों न्यू यॉर्क में। ठीक है दोस्तों, अब देखिए जनवरी में जो ऑस्ट्रेलिया ओपन हुआ था उसके बाद दोस्तों ये देश का दूसरा, वर्ल्ड का दोस्तों दूसरा ग्रैंड स्लैम, क्योंकि जो दूसरा होने वाला था दोस्तों जिसका क्या नाम था, जिसका नाम था विंबलडन, और उसको कोरोना वायरस को देखते हुए रद्द कर दिया गया है दो हज़ार बीस के लिए दोस्तों। ठीक है, आपको याद करना होगा। अब देखिए जो डोमिनियन थीम है दोस्तों, इन, इनका पहला ग्रैंड स्लैम है, तो इन्होंने हराया किसको दोस्तों, इन्होंने हराया है एक जर्मनी के खिलाड़ी हैं जिनका नाम है अलेक्जेंडर जेवरे, और उनको हराया कितने से दोस्तों, तो उनको हराया है पाँच जीरो से दोस्तों। ओके, अब देखिए अब अब की बार कौन कौन से खिलाड़ियों ने किस किस में क्या क्या जीता है दोस्तों, उनके बारे में हम देख लेते हैं। आप दोस्तों यहाँ पर लिस्ट देख लीजिएगा और सही से इसको याद कर लीजिएगा, क्योंकि ये अधिक बार पेपर में पूछा जाना ही वाला है। ओके, अगला प्रश्न दो नंबर के लिए, Name the Indian film which bagged best screenplay award at the 77th Venice Film Festival 2020, यानी कि सतहत्तरवें वेनिस फिल्म फेस्टिवल 2020 में सर्वश्रेष्ठ पटकथा पुरस्कार पाने वाली भारतीय फिल्म का नाम बताइए दोस्तों। इस भारतीय फिल्म का नाम है option number C the discipline. अब देखिए जो दो वेनिस फिल्म फेस्टिवल है इसका आयोजन कराया गया दो सितंबर दो हज़ार बीस लेकर के बारह सितंबर दो हज़ार बीस के बीच में दोस्तों इस फेस्टिवल का आयोजन कराया गया है। अब देखिए जो द डिसिप्लिन है, एक ये मराठी फिल्म है और इस मराठी फिल्म के निर्देशक हैं चैतन्य चौहान, और दोस्तों इसमें आदित्य मोदक, अरुण द्रविड़, सुमित्रा नावे और किरण यथोनावी ने वो इसमें अच्छा अपना काम किया और उसके लिए इन्होंने पुरस्कार जीतने का भी काम किया दोस्तों। अब देखिए दो हज़ार एक के बाद से दोस्तों एक पहली भारतीय फिल्म है जिसको इस पुरस्कार के रूप में चुना गया है किसी भी अवार्ड के लिए दोस्तों। ठीक है, मुझे विश्वास है कि आपको ये याद हो गया होगा बहुत अच्छी तरीके से। ओके दोस्तों, अब देखिए इस वेनिस फिल्म फेस्टिवल में किस किस को कौन कौन से अवार्ड दिए गए उसकी हम पूरी लिस्ट है, उस लिस्ट को आप दोस्तों आप देख लीजिएगा और उसको सही से याद कर लीजिएगा दोस्तों, क्योंकि इसके बारे में पेपर में प्रश्न पूछे जाने, क्योंकि जो पेपर में प्रश्न पूछे जाते हैं दो तीन महीने के अंदर के ही मैक्सिमम पूछे जाते रहे। ओके, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, अच्छी ना लगे तो डिसलाइक कीजिएगा। जो भी दोस्तों चैनल पर नए हैं दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन दबाना बिल्कुल भी ना भूलिएगा दोस्तों। Okay, on which of the following day engineers day celebrated, यानी कि इंजीनियर्स डे निम्न में से किस दिन मनाया जाता है दोस्तों? इसको हर साल ऑप्शन नंबर से यानी कि 15 सितंबर को मनाया जाता है और यह दिन प्रसिद्ध भारतीय इंजीनियर भारत रत्न मोक्षगुंडम विश्वेश्वरैया की जयंती के दिन मनाया जाता है दोस्तों। अब देखिए इनको भारत की तरफ से भारत का सर्वोच्च सम्मान भारत रत्न 1955 में दिया गया था दोस्तों। आपको मुझे विश्वास है कि याद हो गया होगा। और इनका जन्म 15 सितंबर 1861 को हुआ था और इसीलिए 15 सितंबर को दोस्तों इनके जन्म दिवस के अवसर पर इस दिवस को हम मनाते हैं। अब देखिए कहाँ पर हुआ था इनका जन्म, तो मैसूर के कोलार जिले स्थित चिक्कबल्लापुरम के तालुका में दोस्तों इनका जन्म हुआ था। और कहाँ पर, एक तेलुगु परिवार में, जो उनके पिता थे श्रीनिवास शास्त्री, वो संस्कृत के विद्वान और आयुर्वेदिक चिकित्सक भी रह चुके हैं दोस्तों। अब देखिए ये सिविल इंजीनियर थे दोस्तों और सिविल इंजीनियर के क्षेत्र में दोस्तों जो कृष्णा रा, रा, राजा सागर बांध दोस्तों, उस बांध के ये सर्वोच्च अभियंता के तौर पर भी इन्होंने काम किया और इसी के दोस्तों इनके अच्छे काम के लिए हम हर साल 15 सितंबर को इंजीनियर डे के रूप में मनाने का काम करते हैं। ओके, अगला प्रश्न 4 नंबर के लिए, उत्तर प्रदेश सरकार ने आगरा के निर्माणाधीन मुगल म्यूजियम का नाम बदलकर किसके नाम पर करने की घोषणा की? दोस्तों घोषणा की गई ऑप्शन नंबर बी यानी कि छत्रपति शिवाजी महाराज के नाम पर दोस्तों इस म्यूजियम यानी कि मुगल म्यूजियम का नाम बदलकर करने की घोषणा कर दी। किसके तरफ दोस्तों? तो उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ, उन्होंने अपने आगरा मंडल की समीक्षा की और उसके दौरान दोस्तों यह निर्णय लिया कि जो इस म्यूजियम का नाम है छत्रपति शिवाजी महाराज के नाम पर कर दिया जाए दोस्तों। अब देखिए जो ये संग्रहालय है इसके अंदर में जो मुगल की संस्कृति है, कलाकृति, चित्र, भोजन, वेशभूषा, मुगल युग में कैसे कैसे हथियार आते थे, कैसे गोला बारूद आते थे, कैसे वो लड़ा करते थे दोस्तों, वो सारी सारी दोस्तों जितनी भी जानकारी है पीछे जितनी भी चीज़ें हैं वहाँ पर रखी गई हैं और दोस्तों उसको नहीं बदला गया, लेकिन केवल इसका नाम बदल दिया गया दोस्तों। अब देखिए नाम बदला क्योंकि नाम इसलिए बदला गया क्योंकि इसकी उत्तर प्रदेश सरकार ने ये कहा कि जो छत्रपति शिवाजी महाराज थे दोस्तों, दोस्तों जिन्होंने मराठा युद्ध के दौरान लगभग 16वीं शताब्दी में मुगलों से लोहा लिया था और इसके दौरान ये हमेशा मुगलों से लड़ते ही रहे थे और इसीलिए इसका नाम हम उनके नाम पर ही रख दें। ओके, अगला प्रश्न, Recently, who has been appointed by the Ministry of Personnel as the Executive Director of the World Bank? यानी कि हाल ही में कार्मिक मंत्रालय ने किसको विश्व बैंक के कार्यकारी निदेशक के रूप में नियुक्त किया? दोस्तों वर्ल्ड बैंक के कार्यकारी निदेशक के रूप में नियुक्त किए गए हैं ऑप्शन नंबर बी राजेश खुल्लर को नियुक्त किया गया। दोस्तों अब देखिए जो राजेश खुल्लर हैं ये 1988 बैच के एक IAS अधिकारी हैं। अब देखिए दोस्तों जो मंत्रिमंडल की नियुक्ति समिति थी उसने राजेश खुल्लर को पदभार ग्रहण करने की तारीख से तीन साल के कार्यकाल या उनके पद से मुक्त होने की तारीख है, यानी दोस्तों 23 अगस्त 2023 तक इस पद पर बने रहने के लिए मंजूरी दे दी है। अब देखिए दोस्तों जो खुल्लर हैं ये वर्तमान में मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर हैं, जो मुख्यमंत्री कहाँ के हैं? हरियाणा के, उनके प्रधान सचिव के रूप में तैनात हैं और वह नवंबर के पहले सप्ताह में विश्व बैंक में शामिल हो जाएंगे। दोस्तों कब? तो नवंबर के पहले सप्ताह में वो शामिल हो जाएंगे। और खुल्लर कार्यकारी निदेशक के तौर पर विश्व बैंक में भारत, बांग्लादेश, भूटान और श्रीलंका का प्रतिनिधित्व करने वाले हैं। यानी दोस्तों इन सारे देशों की तरफ से ये कार्यकारी निदेशक के तौर पर बनकर जाने वाले दोस्तों अब देखिए विश्व बैंक समूह में प्रेजेंट टाइम पर 55 कार्यकारी निदेशक शामिल कर लिए गए हैं। दोस्तों आपको याद होगा और याद नहीं है तो याद कर लीजिएगा। ओके, अगला प्रश्न, Who was re-elected as the deputy speaker of Rajya Sabha, यानी कि राज्यसभा के उपाध्यक्ष के रूप में फिर से किसे चुना गया? दोस्तों दोबारा चुने गए हैं ऑप्शन नंबर यानी कि हरिवंश नारायण सिंह। अब देखिए दोस्तों जो हरिवंश नारायण सिंह है ये प्रेजेंट टाइम पर राज्यसभा के उपाध्यक्ष और दोस्तों दोबारा बने। अब देखिए पहली बार कब बने थे? तो पहली बार ये 8 अगस्त 2018 को राज्यसभा के उपसभापति के रूप में चुने गए थे पहली बार, और दोस्तों दूसरी बार अभी चुने गए हैं। अब देखिए दोस्तों जो पहली बार जिनका कार्यकाल था ये अप्रैल 2020 में ही खत्म हो गया था दोस्तों। अब देखिए ये किस पार्टी के तरफ से ये राज्यसभा के सांसद चुने गए हैं दोस्तों? प्रेजेंट टाइम पर राज्यसभा के सांसद हैं किस पार्टी के तरफ? दोस्तों ये पार्टी है बिहार की प्रमुख पार्टी जो भी सत्ता में है, जिसके दोस्तों मुख्यमंत्री नीतीश कुमार, वो पार्टी है जनता दल यूनाइटेड, और जनता दल यूनाइटेड की तरफ से ये राज्यसभा के सांसद चुने गए हैं दोस्तों। ठीक है, अब देखिए ये तो है उपाध्यक्ष यानी कि उपसभापति। तो सभापति कौन होता है राज्यसभा का? दोस्तों जो सभापति होता है वो होता है जो हमारे देश के जो उपराष्ट्रपति जो हैं वेंकैया नायडू प्रेजेंट टाइम पर, वो राज्यसभा के उपसभा दोस्तों राज्यसभा के सभापति हैं प्रेजेंट टाइम पर। अब देखिए दोस्तों जो भारत के संविधान के जो अनुच्छेद है उसके 89 के अनुसार यदि पद खाली हो जाए तो दोस्तों जो सरकार है वो अपने किसी भी सांसद को इस पद पर चुन सकती है, यानी दोस्तों रख सकती है। ओके, अगला प्रश्न 7 नंबर के लिए, Who was appointment as the executive director of ADB यानी कि एशियन डेवलपमेंट बैंक के कार्यकारी निदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया? दोस्तों नियुक्त किए गए ऑप्शन नंबर बी यानी कि Sameer Kumar Asian development bank के कार्यकारी निदेशक के तौर पर नियुक्त कर दिए गए हैं दोस्तों। अब देखिए उन्नीस सौ नवासी बैच की एक भारतीय प्रशासनिक सेवा यानी कि दोस्तों एक IAS अधिकारी कौन से कैडर के? तो असम कैडर के दोस्तों अधिकारी और ये वर्तमान में वित्त मंत्रालय के तहत आर्थिक मामलों के विभाग में अतिरिक्त सचिव के रूप में ये काम कर रहे हैं दोस्तों। अब देखिए जो इनका नियुक्ति कर दी गई कितने सालों के लिए, तो इनकी दोस्तों नियुक्ति तीन वर्षों के कार्यकाल के लिए जो समीर कुमार है इनकी नियुक्ति कर दी गई है एशियन डेवलपमेंट बैंक के कार्यकारी निदेशक के तौर पर। ओके, अगला प्रश्न, How many projects related to petroleum sector in Bihar were dedicated by the PM to the nation? यानी कि पीएम ने बिहार में पेट्रोलियम क्षेत्र से संबंधित कितनी परियोजनाओं को राष्ट्र को समर्पित किया? दोस्तों राष्ट्र को समर्पित किया ऑप्शन नंबर सी, यानी कि तीन पेट्रोलियम से जुड़ी हुई परियोजनाओं को बिहार को दोस्तों देने का काम किया हुआ है दोस्तों। किसने किया? तो वर्चुअली कॉन्फ्रेंस के माध्यम से, यानी दोस्तों वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से हमारे देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इन परियोजनाओं को लॉन्च करने का काम किया दोस्तों। अब देखिए जो परियोजना है इसमें जो पारादीप हल्दिया दुर्गापुर परियोजना है दोस्तों, इसका विस्तार किया जाएगा और इसके साथ साथ में दुर्गापुर बागा खंड और पूर्वी चंपारण दोस्तों जो बांका में है उससे जुड़े हुए दो परियोजनाओं को दोस्तों लॉन्च कर दिया जाएगा। दोस्तों जो ये परियोजना है इसको आत्मनिर्भर भारत के अंतर्गत में दोस्तों लॉन्च किया गया। अब देखिए जिसको लॉन्च होने से जो बिहार दोस्तों अपने पांव पर खड़ा होगा और जो आत्मनिर्भर बन जाएगा। ठीक है दोस्तों, अब देखिए जो पूर्वी चंपारण और बांका में जो एलपीजी बॉटलिंग प्लांट है वो प्रतिदिन उसकी क्षमता होने की अस्सी हजार सिलेंडर के दोस्तों इसकी बनाने की दोस्तों इसकी बाटलिंग करने की क्षमता रहने वाली है। अब देखिए जब यहाँ से बाटलिंग कर दिया जाएगा अस्सी हजार से अधिक सिलेंडरों को, तो कहाँ कहाँ उसको भेजा भेजा जाएगा दोस्तों? इसको भेजा जाएगा बिहार के भागलपुर, बांका, जमुई, अररिया, किशनगंज और कटिहार जिले में। और उसके अलावा जो दोस्तों पड़ोसी राज्य जैसे में झारखंड के उसके जिले हैं गोंडा, देवघर, दुमका, साहिबगंज और पाकुड़ जिलों में दोस्तों इन सिलेंडरों को भेजा जाएगा और उसके तहत में बहुत अधिक रेवेन्यू इकट्ठा किया जाएगा दोस्तों, और जिसके अंतर्गत में जो बिहार है आत्मनिर्भर बिहार बनने की राह पर चल पड़ने वाला है। ओके, अगला प्रश्न, Who authored the book title End of the Era India Exits Tibet, यानी कि End of Era India Exit Tibet नामक पुस्तक के लेखक कौन है दोस्तों? इस पुस्तक के लेखक है ऑप्शन नंबर डी यानी कि क्लाउड आरपी इस पुस्तक के लेखक हैं दोस्तों। अब देखिए जो पुस्तक है ये कब से कब तक के बारे में दोस्तों लिखा गया। अब देखिए दोस्तों ये पुस्तक है ये 1947 से लेकर के 1962 तक और भारत और तिब्बत के बीच में दोस्तों कैसा बातचीत रहा दोस्तों, कैसा उसके संबंध रहे हैं राजनीतिक तौर पर दोस्तों, तो उनके बारे में पूरे डिटेल में इसके बारे में लिखा गया। और दोस्तों यही बताया गया है कि कैसे चीन ने तिब्बत के ऊपर ज़बरदस्ती अपना कब्जा कर लिया है और उसको कैसे अपने मनमाने ढंग से अपने अनुसार काम में लेता रहा है दोस्तों, ठीक है। अब देखिए जो ये भी जितने भी कागजात हैं वो कहाँ से लिए गए, जो जितने भी कागजात हैं ये नेहरू मेमोरियल लाइब्रेरी से उठाए गए हैं और जो क्लाउडी आरपी है दोस्तों उन्होंने इस किताब को लिखने का काम किया हुआ है दोस्तों, ठीक है। हमने इस किताब के बारे में देखे क्या क्या किस कैसे कैसे किसके बारे में लिखा गया दोस्तों। अब देखिए जो क्लाउडी आरपी हैं जो दोस्तों एक लेखक कहाँ के हैं, ये लेखक हैं फ्रांस के, ठीक है। और दोस्तों एक पत्रकार, इतिहासकार और तिब्बती वैज्ञानिक है, जिनका जन्म कहाँ हुआ था तो 1949 में दोस्तों इनका जन्म हुआ था फ्रांस में। और दोस्तों ये प्रेजेंट टाइम पर भारत के पुडुचेरी के आराविले में रहने का काम करते हैं ये प्रेजेंट टाइम पर दोस्तों, ठीक है। अब देखते हैं अगला प्रश्न 10 नंबर के लिए उस वीडियो का लास्ट प्रश्न। Swami Agnivesh who passed away in September 2020 is a renowned, यानी कि स्वामी अग्निवेश का सितंबर 2020 में निधन हो गया। वह थे दोस्तों, क्या थे वो, तो वो थे एक सोशल एक्टिविस्ट और एक राजनेता के तौर पर दोस्तों उन्होंने काम करने का काम किया। और दोस्तों इनकी मृत्यु कब हो गई, तो 11 सितंबर 2020 को उनको मृत्यु हो गई। कब दोस्तों, तो 80 साल की उम्र में हृदयघात के कारण और नई दिल्ली के लीवर और पितृ विज्ञान संस्थान में दोस्तों इनकी मृत्यु हो गई है, ठीक है दोस्तों। अब देखिए इन्होंने 2004 से लेकर के 2014 के बीच में आर्य समाज की विश्व परिषद के अध्यक्ष के तौर पर भी दोस्तों ये काम कर चुके हैं। अब देखिए इनका जन्म हुआ था कब, तो 11 सितंबर उन्नीस सौ उनतालीस को आंध्र प्रदेश के श्रीकाकुलम क्षेत्र में दोस्तों इनका जन्म हुआ था। ओके, अब हम देखेंगे दोस्तों किसके बारे में, तो जो हमने कल के वीडियो में प्रश्न पूछा था, हमने पूछा था कि उस व्यक्ति का नाम बताइए जो पेरू का नया प्रधानमंत्री बन गया। दोस्तों प्रधानमंत्री कौन बन गया है, आप इसको बताए थे दोस्तों, तो ये प्रधानमंत्री बन गए हैं ऑप्शन नंबर बी, यानी कि वाल्टर रोजर माटोस रूइस पेरू के नए प्रधानमंत्री के तौर पर दोस्तों नियुक्त किए गए हैं। अब देखिए इस प्रश्न का सही जवाब किसने दिया है दोस्तों, इस प्रश्न का सही जवाब दिया है इनका नाम है विजय कुमार, कुणाल कुमार सिंह, बुलती घोष, भोला शंकर बिस्वाल, सर्वेश काजी, छोटू आर्यन, अमन कुमार, श्रीमांता बाग, निखिल मधेशिया। दोस्तों इन सब के सब दोस्तों ने इस प्रश्न का सही जवाब दिया हुआ है। अब हम देखेंगे आज का प्रश्न। दोस्तों जो आज का प्रश्न है इसके बारे में आपको जितना भी मालूम होगा साथ साथ दोस्तों आप कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा। ओके, और दोस्तों अपना और अपनों ख्याल रखिए। नमस्कार, धन्यवाद।